नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कुछ प्रश्न जो कि हमारे कमेंट्स में पूछे गए हैं। क्या बालायाम योगा से आपके नए बाल आ सकते हैं? इसके बारे में हम लोग आज आप लोगों को कुछ बताएंगे कि बालायाम योगा जो है, जो BabaRamDev जी ने हम लोगों को दिया है, वो कितना इफेक्टिव है बालों के लिए और क्या वो गंजी खोपड़ी पर भी बाल उगा सकता है या कुछ और हम लोगों को करना होता है। तो बालायाम क्या होता है उसके बारे में आज हम लोग चर्चा करेंगे। बालायाम जो है वो एक प्रकार का योग है, हेयर फोलिकल्स को पैदा करने वाली एक तकनीक है जिससे हमारे सिर में नए हेयर फोलिकल्स आने लगते हैं। मैंने पहले भी आप लोगों को कहा था कि पूरा का पूरा डिटेल दिया हुआ है कि हेयर फोलिकल्स क्या होते हैं। हेयर फोलिकल्स के अंदर बाल नए आते हैं, जहाँ नए हेयर फोलिकल्स पैदा हो जाते हैं वहीं आप लोगों के नए बाल जो है निकलना शुरू हो जाते हैं। पुनरुद्भवन की जो संरचना होती है वो बालों में होती है, तो आप लोगों के नए बाल आ सकते हैं। आइए जानते हैं बालायाम कैसे काम करता है। बालायाम एक योगा है जो कि दो शब्दों से मिलकर बना है, बाल प्लस व्यायाम। तो बालों का व्यायाम है। जैसे हम लोग अपने शारीरिक व्यायाम करते हैं वैसे ही बालों के लिए भी हम लोगों का व्यायाम होता है। तो जिस प्रकार हम अपने चेहरे की देखभाल करते हैं, शरीर के कुछ हिस्सों के लिए अधिक व्यायाम करते हैं, पेट के लिए व्यायाम करते हैं, दौड़ते हैं सुबह, मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करने के लिए कोशिश करते हैं, तो क्यों ना हम अपनी सर की स्कैल्प के लिए भी करें, बालों के लिए भी करें। सभी के लिए अपनी देखभाल ज़रूरी होती है। सिर की त्वचा बहुत ही नाजुक होती है, उसी पर बाल उगते हैं। जैसा कि आप लोग जानते ही हैं, स्कैल्प को प्रोटेक्ट करना हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर हम लोग उसका प्रोटेक्शन नहीं कर पाते हैं तो हमारे बाल जो है वो झड़ने लग जाते हैं। तो स्कैल्प जो है वो ऐसी होनी चाहिए ताकि बाल जो है उस पर सॉफ्ट बने रहें। तो हमारा खान पान भी इसके लिए जिम्मेदार होता है, हमारी देखभाल भी स्कैल्प के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। तो क्यों हम इसकी देखभाल नहीं कर पाते? गंजे होने के बाद हम इस पर तरह तरह के प्रयोग करते हैं, केमिकल का प्रयोग भी करते हैं और नतीजा यह निकलता है कि हमारे जो बचे हुए बाल होते हैं वो भी उड़ जाते हैं और हम लोग पूरा गंजा हो जाते हैं। तो इस तरह की समस्याएं जो हैं वो एक आम आदमी के आने लग जाती हैं और वो इतना पैसा इकट्ठा कर नहीं पाता कि वो नए बाल लगा ले या हेयर ट्रांसप्लांट की ओर चला जाए। तो इसके लिए हम लोग क्या विधियां अपना सकते हैं, क्या कर सकते हैं कि इससे बाल नए आ जाएं। हर चीज़ के लिए योगा प्राणायाम बनाया गया है, तो बालायाम भी एक योगा है, एक तकनीक है, एक्यूप्रेशर की तकनीक है। बालायाम एक प्रकार की एक्यूप्रेशर तकनीक है जिसमें दोनों हाथों के अंगुलियों के नाखूनों को आपस में रगड़ना होता है। लेकिन यह एक विधि है, आप लोग कहें तो एक योग है जिसको सही तरीके से किया जाएगा तभी आप लोगों को असरदार साबित होगा। अगर आप लोग सही तरीके से इसका इस्तेमाल नहीं करते हैं तो आप लोगों को इस तरीके से नुकसान नहीं होगा, लेकिन बाल जो है वो गलत जगह आ सकते हैं। यदि यह विधि सही ढंग से की जाएगी तब आपके बाल जो है वो दोबारा उग सकते हैं। यह विधि समय ज़रूर लेगी, लेकिन आप लोगों को रिजल्ट जो है वो 100% देगी। तो कहने का मतलब है बालायाम जो है वो नए बाल उगाने के लिए कारगर साबित होता है। तो चलिए जानते हैं कुछ इसके बारे में भी। इसके पीछे का सही प्रायोगिक मतलब क्या है, तथ्य क्या है, इसके पीछे का एविडेंस जो है वो क्या कहते हैं। हमारे नाखूनों का जो सीधा संबंध होता है हमारे शरीर के बालों से ही होता है, क्योंकि ये भी प्रोटीन से बने होते हैं और हमारे जो बाल होते हैं वो भी प्रोटीन से ही बने होते हैं। यह बालों को दोबारा से उगाते हैं। हम लोगों को कैसे इसको इस्तेमाल में लेना चाहिए? यदि दोनों हाथों के नाखूनों के सरफेस आपस में रगड़े जाएं, सरफेस कहने का मतलब है यदि नाखूनों के ऊपर का हिस्सा आपस में रगड़ा जाए तब आप लोगों के दाढ़ी और मूंछ के बाल बढ़ेंगे। तो कम से कम इनको वुमेन्स जो हैं या गर्ल्स जो है वो इस्तेमाल में नहीं लें, क्योंकि उनके दाढ़ी मूछ आ सकती है अगर आप लोग सरफेस जो है वो इस्तेमाल में लेते हैं दोनों हाथों के नाखूनों को रगड़ने से। यदि आप एक हाथ के नाखून को दूसरे हाथ पर रगड़ते हैं, मतलब कहने का मतलब है कि एक हाथ की जो उंगलियां हैं वो कांस्टेंट है और दूसरा हाथ जो है उन पर रब आप लोग कर रहे हैं, नाखून को आपस में रब कर रहे हैं, तो इससे आप लोगों को कान के जो बाल हैं वो बढ़ने लग जाते हैं। तो ये बहुत ही भारी समस्या है, तो ऐसा भी ना करें। तो अब करना क्या है, दोनों हाथ के जो जहाँ से नाखून उगना स्टार्ट होता है वहाँ से आप लोगों को दोनों को रगड़ना है। अगर आप लोग ऐसा करते हैं तो आप लोगों के सिर के बाल जो है वो बढ़ना स्टार्ट हो जाएंगे, नए हेयर फॉलिकल्स जो है आप लोगों के सिर में पैदा हो जाएंगे, तो आप लोगों के बाल उगना शुरू हो जाएंगे। ध्यान रखिए ये एक लंबी प्रोसेस है, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि आप लोग 6 महीने में आप लोगों के बाल आ जाएंगे, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप लोगों के 1 साल में बाल आ जाएंगे। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कि हेयर फॉलिकल्स जो है वो शरीर उसमें खोपड़ी में बनना जो है वो स्टार्ट ज़रूर हो जाएंगे, सर में बनना स्टार्ट हो जाएंगे। तो क्या सिर्फ बालों के लिए बालायाम ही ज़रूरी होता है? ऐसा कुछ नहीं है। आपका खान पान भी हेयर फॉलिकल्स को पैदा करता है। तो सप्ताह में 3 बार तेल से मसाज ज़रूर करें। अब तेल कौन सा लेना है, आप लोग नारियल का तेल ले सकते हैं, उनसे अपने सिर की मसाज करें ताकि सिर जो है वो स्टिमुलेट हो सके, हेयर फॉलिकल्स पैदा हो सके। कभी कभी आप लोगों को हेयर फॉलिकल्स को बनाने के लिए आप लोगों को प्याज का रस भी इस्तेमाल में ले सकते हैं। खाने के लिए कौन कौन से आहारों का आप लोगों को सेवन करना चाहिए, क्योंकि खाना ही सर्वोपरि माना जाता है। कहने का मतलब यह है कि इन आहारों का सेवन आप लोग बिल्कुल भी ना छोड़ें, जिसमें प्रोटीन हो, ओमेगा 6 या 9 हो, आयरन हो, मैग्नीशियम हो, calcium, zinc, selenium, vitamin C, E, K इत्यादि। अगर ये चीज़ सभी में होती है तो आप लोग खाना जो है वो खाएं और अपने बालों को हेल्दी रखें। आज के लिए इतना ही दोस्तों, धन्यवाद। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को शेयर करना ना भूलें, क्योंकि ये वीडियो जो है वो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और दूसरों के लिए भी। So please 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 इसको शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें यदि आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। धन्यवाद आज के लिए।